हेलो दोस्तों, नमस्कार। क्या हाल चाल है? एकदम बढ़िया से होंगे, तैयारी आपकी बढ़िया चल रही होगी और पूरी लय के साथ तैयारी कर रहे होंगे। तो मैंने PGT के लिए bond length, bond energy और bond angle पर यह वीडियो बनाई है। इस वीडियो को अगर आप देखेंगे तो सेटिस्फैक्शन आपको जरूर होगा और बहुत सारी समस्याओं का समाधान भी आपका होगा और ये क्वेश्चंस भी करने में मदद करेगा। ऐसे क्वेश्चंस जो आपको bond length, bond energy, bond angle से जुड़े हुए होंगे। तो आज पूरी वीडियो में आप बने रहिएगा, आपको एक एक टॉपिक से इंपॉर्टेंट बातें जो जुड़ी होती हैं वो सभी बताऊंगा और इन वीड-, इस वीडियो को आप ध्यान से देखिए और आपको ये वीडियो बहुत हेल्पफुल होने वाली है। सबसे पहले मैं बात कर लेता हूं bond length की। देखिए, मैंने यहां पर टॉपिक पूरा डिस्कशन नहीं किया हो क्योंकि चैप्टर भाई आयनिक बॉन्ड क्या होता है सब बताने का मतलब नहीं, लेकिन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं लगातार करा रहा हूं। तो bond length होती क्या है ये बात मैं पहले आपको बताऊं। देखें ध्यान से कि अगर मैं आपको ये बताऊं कि भाई ये मैंने एटम ले लिया, ये मैंने एटम ले लिया और यहां पर मैंने एटम्स को दोनों को कंबाइन कराया, ये छोटे बड़े बन गए, लेकिन इन दोनों के बीच की डिस्टेंस को निकाला। सपोज कर लेते हैं इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस जो है वो हमारी आई यहां पर, सपोज करता हूं कि डी आ गई, तो ये डिस्टेंस कहलाएगी एग्जैक्ट। अब ओवरलैपिंग ज्यादा भी हो सकती, कम हो सकती है, उसके हिसाब से bond length में थोड़ा बहुत वेरिएशन आता है, लेकिन एटम का साइज छोटा होता है इसलिए बहुत बड़ी डिफरेंस नहीं आती है इसके अंदर। ये बात भी आपको ध्यान रखनी पड़ेगी। अब मैं आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो मैंने लिख रखे हैं वो आपको बताता हूं कि एटम का जो एक्चुअल रेडियस होता है, रेडियस में अगर बात करता हूं तो एक्चुअल जो रेडियस होता है एटम का वो हमेशा कितना रहता है, वो हम लोग मान लेते हैं कि bond length के अगर हिसाब से देखें तो रेडियस एटम का वन एंगस्ट्रॉम के आसपास होता है, यानी ten raise to the power minus ten metre के आसपास चलेगा, ठीक है ना। अगर आप चाहेंगे तो इसे आप पिकोमीटर में भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। One picometre is equal to ten raise to the power one picometre is equal to ten raise power minus twelve metre भी लिखा जाता है। लेकिन जो रेंज है वो लगभग इन दोनों के बीच में ही रहती है और जो न्यूक्लियस होता है वो फर्मी मीटर में ना-, नापा जाता है, ten raise power minus fifteen metre में नापा जाता है। तो ध्यान रखेंगे आप एक बात, पहला पॉइंट जो इंपॉर्टेंट है वो ध्यान रखिएगा। पहला पॉइंट इंपॉर्टेंट ये कहता है कि जैसे कि अगर मैं एक एग्जाम्पल लेता हूं, एग्जाम्पल लेता हूं, जैसे मैं बात करता हूं एच एफ, उसके बाद एच सी एल की बात करता हूं, फिर यहां पर एच बी आर की बात करता हूं, फिर यहां पर एच आई की बात करता हूं। तो bond length कहां बढ़, साइज एटम का बढ़ रहा है ना। अगर मैं बताऊं आपको, ऐसे समझाऊं कि ये एटम का हाइड्रोजन तो भैया फिक्स है, ये इतने बड़े हैं, ये इतने बड़े हो गए, ये इतने बड़े हो गए और ये इतने बड़े हो गए, तो ये बताओ यार इनका न्यूक्लियस भी तो दूर होता चला जाएगा, तो साइज इनका इंक्रीज करता चला जाएगा। मींस जैसे जैसे bond length यानी कि जैसे जैसे एटम का साइज बढ़ेगा bond length बढ़ती है। तो यानी कि bond length increases, bond length increases with increase in, with increase in atomic size. तो साइज कहीं ना कहीं रिस्पॉन्सिबल होता है। अब दूसरी बात मैं अगर आपसे ये करना चाहूं कि भाई अगर सबसे यानी कि bond length सबसे ज्यादा आपको H, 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 H I में दिखाई दी है, भाई साइज यहीं तो बड़ा दिखाई दे रहा है। तो इसी तरीके से अगर मैं आपसे ये बात करूं कि अगर सिंपल होते यानी एफ एफ होते, फिर यहां पर सी एल सी एल होता, फिर यहां पर बी आर बी आर होता, फिर यहां पर आई आई होता, तब भी तो भैया वही बात होती, दोनों एटम छोटे हैं, दोनों एटम बड़े हैं, ये और बड़े हो रहे हैं और इसके बाद ये और बड़े हो रहे हैं। तो आप इस बात का ध्यान दे सकते हैं कि इनके अंदर कंडीशन क्या हो सकती है, ये चीज आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है ना। समझ में आई आपके बात? तो एटम का साइज बढ़ेगा तो bond length डेफिनेटली बढ़नी है, ये भी तय है। लेकिन मल्टीप्लिसिटी अगर बढ़ती है, मल्टीप्लिसिटी बढ़ती है तो bond length घटती है, यानी कि bond length, bond length decreases, decreases with increase in, increase in multiplicity. ये बात आप ध्यान रखिए। जैसे कि मैं अगर कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड की बात करूं तो छोटा होगा, जैसे मैं कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड की बात करूं ये थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा, कार्बन कार्बन सिंगल की बॉन्ड की बात करूं तो ये और बड़ा हो जाएगा। यानी ये bond length इंक्रीजिंग ऑर्डर में लगाए गए हैं, यानी आप लिख सकते हैं increasing order of bond length, ये bond length बढ़ती चली जा रही है जैसे मल्टीप्लिसिटी घट रही। एक बात आप ध्यान रखें, हाइब्रिडाइजेशन का नेचर भी रिस्पॉन्सिबल है, यानी कि नेचर ऑफ हाइब्रिडाइजेशन की बात करता हूं तो उससे भी मैं आपको समझाऊं। हाइब्रिडाइजेशन, हाइब्रिडाइजेशन की अगर मैं बात करता हूं तो हाइब्रिडाइजेशन में आप क्या कर सकते हैं, ध्यान दीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट।
कि अगर मैं sp3 की बात करूं, अगर मैं sp2 की बात करूं, अगर मैं sp की बात करूं, तो इन तीनों में डिफरेंस आ जाएगा। जैसे कि अगर मैं आपसे ये बात करता हूं कि यहां पर जितना ज्यादा एस करेक्टर हो जाएगा, greater is the S character in the hybrid orbital, shorter is the bond length. ये भी बात आपको ध्यान रखनी है, greater is the S character, shorter is the bond length. ये बात अब जैसे शॉर्ट ग्रेटर एस करेक्टर, यहाँ 50% एस करेक्टर है, यहाँ आपका 33% एस करेक्टर है, यहाँ पर 25% एस करेक्टर, तो एस करेक्टर ज्यादा कहाँ है? तो यहाँ पर लिख देता हूं स्टार बना करके, more is the, more is the S character, more is, more is the S character and more is, बोलिए, less is bond length. More नहीं आएगा, लेस इज bondlength आ जाएगा। More is the S character, less is the bond length. ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है ना। ये बातें मैंने कुछ आपको बताई। तो अब अगर आपसे बात करें कि कहीं पर भी जैसे कंडीशन आ जाए, वो कंडीशन आप इनके अकॉर्डिंग डिसाइड कर सकते हैं कि भाई हमको करना क्या है। अब हम लोग बात कर लेते हैं bondenergy, ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यहाँ पर मैंने हेडिंग बना दिया है bondenergy, इसको पढ़िएगा, मजा जरूर आएगा। अगर आपको इन सब चीजों से जुड़ना है और वाकई में मेरी live class में आप इंटरेस्ट रखते हैं तो मेरा नंबर ही जरूर नोट कर लीजिए, 9473702711। इस नंबर पर आप कांटेक्ट करिएगा, आपको जरूर ये पता लगेगा कि आखिरकार केमिस्ट्री पढ़ना कैसे चाहिए। अब मैं आपको ये बताऊं कि bondenergy का मतलब क्या हुआ कि जैसे हमारे पास ये हाइड्रोजन भैया हैं, इनके बॉन्ड को तोड़ने, एक मोल बॉन्ड को तोड़ने के लिए जो एनर्जी की जरूरत पड़ती है वो एनर्जी कहलाती है bondenergy. यानी कि अगर मैं डेफिनेशन लिखना चाहूं तो लिख सकता हूं यहां पर the amount of, the amount of energy required to break one mole, one mole bond of an atom, one mole bond of an one mole bond between the atoms, between the atoms in a molecule, called, अब आपको पता ही है कि bond energy कहलाती है। अब मैं आपसे बात करूं कौन-कौन से फैक्टर इसको अफेक्ट करेंगे, तो यहां मैं फैक्टर्स की बात कर लेता हूं। सबसे पहले तो bond energy की बात करूं तो साइज की बात करूंगा, यानी एटम के साइज की बात होगी तो यहां पर एटॉमिक साइज लिखे दे रहा एक बात। दूसरी बात, bond length भी रिस्पॉन्सिबल हो जाएगी, bond length भी जिम्मेदार हो जाएगी, तो मैं दूसरा फैक्टर bond length लिखे दे रहा हूं। और number of lone pair of the electron भी जिम्मेदार बनते हैं, तो यहां पर number of lone pair of electrons भी जिम्मेदार बन जाएंगे। तो अगर मैं bond energy की बात करूं, कहां bond energy ज्यादा होगी और कहां कम होगी, जहां बॉन्ड छोटा होगा वहां bond energy ज्यादा होगी, सिंपल सी बात यही है। तो अगर मैं बात कहूं कि एचएफ की बात करूं, यहां पर एचएफ हो गया, यहां पर एचसीएल हो गया, यहां पर एचबीआर हो गया, यहां पर HI हो गया, बताइए bond length ज्यादा का यहां ज्यादा है ना, bond length कम यहां है, तो ये decreasing order of bond energy पे लग गए, decreasing order of bond dissociation energy के अकॉर्डिंग ये सर चल चुके हैं, आप इसको आराम से समझ सकते हैं। अब मैं आपसे बात करता हूं नेक्स्ट पन्ने पर कि अगर मैं बात करूं मल्टीप्लिसिटी ऑफ बॉन्ड्स की बात करूं, यानी कि वो फैक्टर मैं यहां पर बढ़ा दूं मल्टीप्लिसिटी, यानी फोर्थ पॉइंट में लगा देता हूं multiplicity of bonds, multiplicity of bonds, इसको भी मैं लगा दे। अब मैं आपसे बात कर रहा हूं कि जैसे एटॉमिक साइज की मैंने बात कर ली और bond length दोनों इसमें कवर हो गई, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स के पेयर की भी बात करूंगा, लेकिन यहां पर आपको बता देता हूं जैसे कार्बन कार्बन बॉन्ड है, ये मुश्किल से टूटेगा, इसको ज्यादा एनर्जी चाहिए। अरे आपके दोस्त तीन हो, तीनों की फिंगर ऐसे करके टाइट, देखिए तीनों की दोस्ती मजबूत होती नहीं होती है, तो इसका मतलब ये bond energy ज्यादा रखेगा डबल बॉन्ड के कंपैरिजन में, ये bond energy ज्यादा रखेगा सिंगल बॉन्ड के कंपैरिजन में। तो bond energy कहां ज्यादा होगी, ये डिक्रीजिंग ऑर्डर में लग चुके हैं, decreasing order of decreasing order of bond energy के अकॉर्डिंग ये लगाए जा चुके हैं, ऐसे आप समझ सकते हैं। दूसरी बात यह है कि अगर मैं आपसे ये बात करूं कि अगर कार्बन कार्बन की बॉन्ड की बात करता हूं, चलिए ऐसे समझ लेता हूं, उसके बाद कार्बन नाइट्रोजन, कार्बन कार्बन की बॉन्ड की बात होगी, अब नाइट्रोजन नाइट्रोजन की बॉन्ड, यहां बॉन्ड आप बॉन्डिंग ना देखिएगा। इसके बाद मैं ऑक्सीजन ऑक्सीजन की बात कर लेता हूं, उसके बाद मैं फ्लोरीन फ्लोरीन की बात कर लेता हूं। अब मुझे इतने बताइए कि लोन पेयर ज्यादा कहां होगा, सिंपल सी बात, लोन पेयर ज्यादा कहां होगा? अगर कार्बन कार्बन का बॉन्ड बन रहा है तो लोन पेयर ज्यादा आपको पता होना चाहिए कि लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन कहां ज्यादा, greater the number of the lone pair of the electron greater is the bond energy. मैं यहां पर बोलूंगा ग्रेटर इज द, लिख देता हूं, greater is the is the lone pair of electrons comma greater will be bond energy. अब ये बताइए, अगर इनके बीच में होता तो यही तो कंडीशन होती, इनके बीच में होता, ठीक है ना, अब इनके बीच में होता, अब आप ध्यान दीजिए तो greater the number of lone pairs, lone pairs ज्यादा कहां बचेंगे वो आप बताइएगा ध्यान से, तब आप बता पाएंगे, समझ पाएंगे। लोन पेयर्स ज्यादा कहां बचेंगे, तो लोन पेयर्स तो मुझे तो ऐसा दिखाई दे रहा है फ्लोरीन में ज्यादा बच रहा है, तो bondenergy तो फ्लोरीन की ज्यादा होनी चाहिए। तो सिंपल सी बात आपसे ये कहूंगा, इस कंसेप्ट को आप बिल्कुल ध्यान से समझिएगा, तब आप समझ पाएंगे कि जितनी ज्यादा बॉन्ड मतलब bondenergy जो होती है वो इस बात पे भी डिपेंड करती है कितना लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है, कितना टाइटली हेल्ड है। इलेक्ट्रोनेगेटिव पावर ज्यादा होगी तो bondenergy तो ऑटोमेटिकली ज्यादा हो जाएगी, सिंपल सी बात है। यहाँ पर अगर देखेंगे तो एक भी लोन पेयर नहीं बचेगा, तो ये चीज भी आप ध्यान रखिएगा, है ना। इसके बाद नोटिस करिएगा कि अगर मैं ये कहूं कि bondenergy जो अगर सेम मेंबर्स हैं, जितना ज्यादा मेंबर सेम रहेगा उतनी ज्यादा bondenergy जो है, जो क्या कहते हैं कि अगर सेम मेंबर्स में बात करें तो bondenergy जैसे फ्लोरीन फ्लोरीन है, ये रिपल्सन भी इनका काउंट करता है कहीं ना कहीं, तो ये बात ध्यान रखिएगा, हाई रिपल्सन रहता है नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन के बीच में, है ना, नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन के बीच में हाई रिपल्सन भी रहता है, तो फ्लोरीन का एक्सेप्शन भी ध्यान रखना है आपको, यानी कि bondenergy अगर मेंबर के बीच में चल रही है क्लोरीन फ्लोरीन क्लोरीन, तब वहां पर ये फैक्टर भी कहीं ना कहीं जिम्मेदार बन जाएगा, तो ये जवाब भी आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट कंडीशन पे आ जाते हैं हम लोग bond angle पे, bond angle पे आ जाते हैं। अब bond angle की बात करें तो bond angle का मतलब तो सिंपल यही हो गया, एंगल बिटवीन द जो ऑर्बिटल्स होती है उनके बीच में जो एंगल बनता है। जैसे कि अगर मैं बात करता हूं कि ये हमारे पास ऐसे करके ये ऑर्बिटल है, ये ऑर्बिटल है, ये यहां पर मैंने सपोज कर लेता हूं ऐसे बना दिया, तो इनके बीच में जो एंगल बनेगा, इनके बीच में जो एंगल बनेगा वही तो bond angle कहलाएगा। तो यानी हम अगर bond angle की बात करते हैं तो कुछ एग्जाम्पल आपको देके दिखाता हूं, जैसे सी एच फोर ले लेता हूं, इसका bond angle 109.5 डिग्री का होता है। अगर शेप की बात करता हूं तो मैं ऐसे बना लेता हूं, इसकी शेप ऐसे बना लेता हूं, है ना, टेट्राहेड्रल शेप बनती है, आपको भी पता होनी चाहिए। ये एंगल जो होता है 109.5 डिग्री का माना जाता है, ठीक है। यहाँ हाइड्रोजन भैया सब लगे होंगे, वो आप समझदार हैं, बीच में कार्बन बहन जी बैठी होंगी, ऐसे करके बन जाएगा। अगर मैं वाटर की बात करता हूं तो वाटर का bond angle अगर मैं देखूं तो वाटर का bond angle ऐसे बन सकता है। ये वाटर का यहाँ पर दो लोन पेयर लगा दीजिए आप, तो दो लोन पेयर की वजह से ये 104.5 डिग्री का रह जाता है। अगर अमोनिया के bond angle की बात करता हूँ तो अमोनिया का bond angle आप चेक कर सकते हैं कि भैया अमोनिया का bond angle कितना 107.5 डिग्री है। इसी तरीके से एसिटाइलिन मॉलिक्यूल का अगर bond angle आपको चेक करना है तो ये आपका वन कितना हो जाता है, 180 डिग्री का हो जाता है। तो ये सब bond angle आपको पता रहने चाहिए। इसी तरीके से मगर अगर मैं इथाइलिन मॉलिक्यूल की बात कर लेता हूँ तो इथाइलिन मॉलिक्यूल में आप चले आइए, तो इथाइलिन मॉलिक्यूल के अंदर bond angle जब चेक करते हैं हम लोग, यानी कि वन ये वाला एंगल चेक करते हैं हाइड्रोजन के साथ में, तो सिंपली आपको ये 120 डिग्री का दिखाई देता है। तो अगर हाइब्रिडाइजेशन के बिहाफ पर भी देखें तो sp3 जहां होगी 109.5 डिग्री होगा, लेकिन लोन पेयर होने से, लोन पेयर होने से डिस्टर्ब हो जाती है, डिस्टर्ब हो जाती है ये bond angle, है ना। इसी तरीके से sp2 कहीं पर होगा तो 120 होना चाहिए, लेकिन वही कंडीशन यहाँ पर भी है। sp कहीं पर है और 180 होगा, लेकिन यही कंडीशन यहाँ पर भी है। जैसे कि अगर मैं बात कर लेता हूं आपसे, बात करता हूं कि जैसे अमोनिया का bond angle क्यों झुक, अमोनिया का bond angle तो कायदे में टेट्राहेड्रल होना चाहिए था शेप, ज्योमेट्री इसकी, और एंगल 109, लेकिन lone pair bond pair repulsion की वजह से, lone pair bond pair repulsion की वजह से ये कंडीशन पैदा हुई और ये एंगल डिस्टर्ब हो गए। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी कहीं ना कहीं bond angle को डिस्टर्ब करती है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी कहीं ना कहीं डिस्टर्ब करती है। जैसे कि अगर मैं बात कर लेता हूं, जैसे भी मैं बात कर लेता हूं कि यहां पर मैं सी एच फोर ले लेता हूं, है ना, उसके बाद मैं अमोनिया ले लेता हूं, अमोनिया ले लेता हूं और उसके बाद मैं वाटर ले लेता हूं। यहां पर आप इस वाले आइटम को देखो, इसको देखो, इसको देखो, इनको देखो तीनों। तो अब आपने इलेक्ट्रोनेगेटिव पावर ज्यादा किसकी, ऑक्सीजन की ज्यादा आपको दिख रही है। जहां इलेक्ट्रोनेगेटिव पावर ज्यादा हो जाएगी, अब आप तीनों अलग अलग देख लीजिए, यहां पर इलेक्ट्रोनेगेटिव पावर है। वैसे यहाँ तो सिंपल सी बात है कि आप लोन पेयर से निकालें तो ज्यादा बेटर रहेगा, लेकिन अगर सेम ग्रुप में है तो इलेक्ट्रोनेगेटिव निकालिए मेरे अकॉर्डिंग। एच टू ओ ले लीजिए, एच टू एस ले लीजिए, एच टू एस ई ले लीजिए, एच टू टी ई ले लीजिए। तो ऊपर से नीचे आएंगे तो इलेक्ट्रोनेगेटिव पावर क्या होगी, घटेगी। जब इलेक्ट्रोनेगेटिव पावर घटेगी तो लोन पर दूर भागेंगे और दूर भागेंगे तो bond angle डिक्रीज हो जाएगा। तो यहां से यहां आने पर bond angle, bond angle decrease कर जाएगा। और आपको समझना है तो ऐसे समझिएगा, जैसे ये है, ये यहां पर है, ऐसे है, तो bond angle 104 point something आ रहा है। अगर यही मान लो मैं सल्फर ले लेता हूं तो थोड़ा सा ये दूर भागेंगे, ऐसे कर दें, bond angle और डाउन हो जाएगा। bond angle से इसमें 92.1 होता है, 92.1 होता है। और अगर एस टू एस ई में चले जाएंगे तो थोड़ा और दूर आ जाएगा। यहां बना देता हूं, दिखेगा, एस ई लगा देता हूं, यहाँ एच, यहाँ एच लगा देता हूं। अब ये और दूर कर दीजिए तो यहाँ पर 91 एंगल डिग्री का आ जाता है। तो ये सब चीजें आपको ध्यान रखनी पड़ेंगी, इंपॉर्टेंट है। अगर मान लो अमोनिया वाली फैमिली में चल लेते हैं, इस वाली फैमिली में चल लेते हैं, तो यहाँ देख लीजिए एन एस थ्री ले लिया, पी एस थ्री ले लिया, ए एस एच थ्री ले लिया, एस बी एच थ्री ले लिया और बी आई एच थ्री ले लिया। तो यहाँ पर भी तो ऊपर से नीचे आने पर bond angle, bond angle क्या करेगा, bond angle डिक्रीज ही तो करेगा, क्योंकि इलेक्ट्रोनिगेटिव पावर घट रही है। इसी तरीके से अगर आप मान लो एन एफ थ्री ले लेते हैं, चलो इसको ले लेते हैं, एक एग्जाम्पल और लिख रखा मैंने एन एफ थ्री। इसी तरीके से मैं पी एफ थ्री ले लेता हूँ, पी एफ थ्री ले लेता हूँ, फिर ए एस एफ थ्री ले लेता हूँ, फिर आपका एस बी एफ थ्री ले लेता हूँ। तो इसमें भी bond angle क्या हो रहा है, bond angle डिक्रीज कर रहा है। तो सब ये बातें ध्यान रखिएगा। हाइब्रिडाइजेशन भी जिम्मेदार हो जाता है bond angle के लिए। तो सब ये फैक्टर थे जिनमें मैंने आपको बताया कि bond angle कहाँ कितना होगा, ये सब चीजें आपको ध्यान रखनी पड़ेंगी। तो अगर आपको ऐसे क्लासेस लेने हैं, ऐसे क्लासेस आपको लेने हैं तो मेरा नंबर ध्यान रखिएगा चौरानवे तिहत्तर सत्तर सत्ताईस ग्यारह, सत्तर सत्ताईस, सत्तर सत्ताईस ग्यारह, ये नंबर है मेरा। इस पे आप व्हाट्सएप कर सकते हैं, इस पे आप बात कर सकते हैं, मैं ही डायरेक्ट आपसे बात करूंगा। यहाँ पर ऐसा कोई कंसेप्ट नहीं कि मेरा बहुत बड़ा बिजनेस है, नहीं, मैं आपकी सेवा में हाजिर हूं और ये सेवा तब तक चलती रहेगी जब तक कि आपका सिलेक्शन नहीं हो जाता। तो चाहे jharkhandpgt हो, चाहे jharkhandpgt हो, चाहे आपका राजस्थान पीजीटी हो, चाहे ukpgt हो, चाहे उत्तराखंड पीजीटी हो, इन सभी पीजीटी के लिए और साथ में स्पेशल नवोदय और केवीएस, एनवीएस, केवीएस और डी ट्रिपल एस बी के लिए भी हम तैयार हैं। तो अगर आपको पीजीटी की परफेक्ट तैयारी करनी है तो फिर आप मेरे साथ जरूर बने रहिए, मैं आपको परफेक्ट केमिस्ट्री से वाकिफ जरूर कराऊं। नमस्कार।